कुछ आपकार्यूंग आप शो कर दोस्तों मैं सबसंकर जादून स्वागत करता हम आप सभी का मेरे चैनल जादूनक्लासे किश चला है आज हम इंगिनिरिंग ड्रॉइंग के पर्णे सिरुवात की किलास यह पहरी क्लास है जिसमें हम इसके कि इंजिनेरिंग की परवासा क्या होती है इसका उपयोग क्या है इसका महत तो क्या है इसको हम यूज क्यों लेते हैं क्योंकि आपने देखा होगा कि लगवग लगवग साहिन इंजिनेरिंग की हर ट्रेड में यह पढ़ाया जाती है ठीक है तो इसका उपयोग बहुत ही जर यह हैं आपिest कुछा। नापमारी दोस्तों से मिलकर बनावाइं तो इन्जीनियर्ड और चनुट्रा परकंशितारं को सब्सक्रां परकंशिता है motion अगर आप इधन दूटे तो ओर ईन्जीनिर्ड और ड्रोएंग की हो सकते हैं लिवाइए शरक किया कुछ अगर यही ड्रोइंग यह आपने जो आकरती बनाई है या जो गलपना करके जो भी चित्र बनाया है अगर वो चित्र इंजिनिरिक सेक्टर ओर जैसे बिल्डिंग्स हो और या फिर हमारा जैसे मस्शीनिरी के पार्ट्स हो या इलेक्टिकल से लिटेड हो पंपनेंट हो ऐसी प्रपर प्रपर रूप से बना जाती है उसके कुछ नियाँ होते हैं प्रपर पैंसल यूज करना है पड़ती है प्रपर लेटर रैटिंग यूज करना है पड़ती है प्रपर हमें डाय्मेंज मिलेन परती है तो यह सारी चीज़ों को अब रिज़िए प्रपर लेटर रैटिंग यूज कर रहे हो आप प्रपर रैटिंग कर रहे हो उससे पहले चीज जान लेते हैं कि इंजीनेर्ग यूज की लेंग्वेज है इसको लेंगएज के रूब बंजाना जाना किसी लेंगष की रूम ढ़ता है? इंजनेर की रूम जाना किसी रूब भी चेहना चाता है वो से या पर भी चेज़ की रूब Wi-ud ऐसे में आगे बात करेंगे कि जो बेयो बै-टेश होता है कोई भी चीज कहने की कुछ तरीकर होता है जैसे कौन कोछ तरीक हो सिर्टा है म sensitů बात को मोकिक से कह सकते हो भी जैसे अरक ही मौकिक प्रहु जातकी갈ा ऑप कह सकते हो कि यह चीज ऐसे बन नहीं कि यह चीज ऐसे बने लिए वह बिल्टिंग अगर बीस मंजिल आए और मंजिल पर चाहए आटाटाटाटास कम्रें लेट बात रहे श्रीडिया वह सरी चीज है तो आप उसको नहीं समझा सकते अच्छी तरीके से काहँ पर क्या बलेगा इसलिए मै चीज को नहीं समझ सकते हैं तो दूसरे से होता है लिखित लिकर आप किसी चीज को समझा सकते हूं यह तो ओली जदा कठेल था कि मौकए उससे फिर भी आप थोड़ा बहुत समंझा सकते हैं लेकर थो इनजनेर्क रोंग से रिलेट चीजों को सम्झाना बहुत Shouldn't Works he कि यहां पर हमारा काम थोड़ा सा दिक्कत आती है तीसी चीज होती है, साम केते हैं इस हावन से आप किसी चीज को समझा सकते हो चौती चीज होती है, हमारी ATKT-Trylap या ड्रॉइंग बनाके आप समझा सकते हैं यह जो चीज है, यह सभी चीजों को बॉल्ब परती है इन सभी चीजों की जरुवत को पुरा प्या देती है अगर आप किसी चीज से चित्र पना के अगर आप किसी को दे देते हो और अगर उसको नॉलेज है इंजिनिरिंग डॉइंग के बारे में आराम से आप जो समझना चाहते हो, जो कहना चाहते हो, वो समझ चाहता है इसकी और एक चीज है, इसकी चल comigo तरफ के उपड़ी, क्योंकि इससे आप किसी भी चीज को लंबे समय तक याद रग सकते हैं लाँ टाइम तक याद रग सकते हैं, लंबे समय तक, कैसे? जैसे माली जी बिल्डियों का आफ ने देखा ही है, आज काम स्टार्ट किया है, सालों तक चलता रहता है, अब जरूरी नहीं है कि जिसने कॉंट्रेक्ट लिया है, वो पूरा कॉंट्रेक्ट पूरा करके जाए, या जो मजदूर आज काम कर रहा है, जो इंजिनियर उसके अगर एक बाद ड्राइंग बन गई तो आप उसे चार साल बाद यूज़ कीजे जो चीज आज पढ़ने बाद उससे समझोगे वही चीज आप चार साल बाद पढ़ने पर समझोगे उससे आप उसमें कोई चेंज नहीं आने वाला दूसरा फाइदा यह होता है कि जैसे महलीक अगर आपने बिनार ड्राइंग के कुछ चीजा स्टार्ट कर देगा पर बिड़ने वहीजर्टा नहीं कुछ भी बनाना स्टार्ट करती दिगा आज बनाना स्टार्ट गर्डिया अचानक आपको आदा काम या डीस परसेंटिस बि तो फिर आप उसको ऐसा नहीं कर सकते हैं कि 50% काम को रद करके पाप इस नया काम स्टार्ट करें बहुत होता है इंजिनिक रोइंग में इसका फायदा रहता है जैसे माली जाहिए अपने रोइंग बना दी और बनाने के वाद तो उसमें कोई चेंज कर सकते हैं तो आप उसको चेंज कर सकते हो द्वारा से बनाने में ज्यादा टैम नहीं करा होगा ज्यादा पैसा भी खड़ाब नहीं होगा जैसे आपने बनाई आपने बस को दिखर जोई उसमें एक दो कमी निकाली तो आप उसको साफ कर लिए द्वारा बना सकते हैं तो इसको रेज कर को बना सकते हैं, सीट पर बना रहे हैं विशाफर के दवारा बना सकते हैं. कोई दिक्कत नहीं है आए, कितनी वाली बनाओ, जब फ़ाइनल सबको पसंद आजिए तो प्रोजेक्ट बनाना है, स्टार्ट कर दीजिए, यह तो इसका फायदा रहता है इसलिग आ इंजिनियर का उज़ करते हैं अब कई बाद एक चीज आती है जैसे महान लेजी यह चीज आती है कि हर्ट्रेट अगम क्यों पड़ती है हर्गोई तो नहीं भंता है एक लीगते हैं क्यों भी स्चेजें को मोडिफ़ाई किया जाता है थी ने रिसरच की जाते हैं तो पहले उनके बाड़िवार से जाता है पिर अन्हें च्र Movement को नहीं पता difference इसलिए ये सब्चेक्ट जो हमारी हर किलास में इसलिए चाहते है तो उसके लिए पढ़ना बहुत ही चाहता है तो यह बात हुआ है एक है ज़रूरत पढ़ती है में पर ना ज़रूरी है कि यह इंजिनिम्ट रहें के बाद में बेसिक विसिक चीज है ति इसको बनाने के रहे किसके चीज़ों पढ़ती है यह बेसिक पीटे को सबसे पहले तो इस्टुमेंट पीज़ों पढ़ती है कि अब कराण इंगो क्या बोलते हैं कि कराण कि अब कराण थिक है इस्टमाल पोलते हैं इन फोत्राण मेंट भीडें से पैसे इन पेसे हैं रहंज और डूपर आए जिसमें पूरा सवह नहीं और बताए श्वास आघा जिए तो रहा है याँ तो प्ते श्याए जैसे एक तो घरान रहें आपनीर और यचिएस wijze दोसर बथा है इस कोमेंटर क्यों ज्यों है है अगरा के मतलब हे नहीं करें पूं़ लाम सिर्ग मतलब है कि अगरा श्कुत च्राइबिवरी च्राइब में हम तेंगे की सिर्था जेंद का ने रहा जांगा। यह रहा है ज़िए सिस्प्रक्राइब चाहिए प्रेशने से च्राइब। में 30 to 20 गा बना रहे हैं, तो इसकी माप 30 to 20 गे आसपास होना चाहिए, ऐसा हम ही 30 to 20 को लेकी नमादा 16 to 70 गे आसपास भी नहीं नहीं आरहा है, तो वो फ्रिया डिस्केच्च नहीं होता है, थोड़ा-थोड़ा उसे मिलता जोलता होना चाहिए, अगर आप रही एस्ट्यूमे पूरीचीज़ों के लाएं नहीं है जाओ धिवलेटें चीज़ पर्णका एंसल देदे हैं इसके लिए टीस्टवर लते हैं कि सतिकर लेते हैं चिक्वार्प्र लेते हैं अब रिजर लेते हैं कि सॉपनर लेते हैं कि और शीक लेते हैं यह कुछ चीजे दिवाइडर यह पर लेते लिए Kendall और कम भासंस्त यह चीजे हैं जो कुछ चीजे हैं सब जानते हैं इस अनीघंक है कि प्लॉ앯 मरा यह सब जानते हैं कि वो उधती है लेके 7 ततर होती है यह हमारी ब्राइन होती है ब्राइन की कुछ पैंसल होती है जिनको काम लेते हैं यह अपने पैंसल का चेक्टर कड़ाएं तो पैंसलों के बारे में पढ़ेंगे तो पैंसल का यूज क्यों करते हैं स्केल क्या यूज क्या होता है इनके में थोड़ा प्रा धी की इस्टील के नग़ा ही पर इसटील के लिए सेक दरोगें कही Whole जाती है अठिक की नजर से पड़ा मेंगा भी ता है कि लंगडिगा भी स्केल आता है उसको यूज स्लीह नहीं करते हैं क्योंको ट्रांस्कारेंट नहीं होता है। उसे अरफार देखता है। तो मैं लाइन बना दिमें इक देखता है। तो यहाँ पर जासर क्लास्टिक काईश स्कोर यूज करते हैं 2019 सफ़ाइब काईश काईश स्केल होता है कि इसकोर ऐसकेप एटधियर होता है कि योज में इसकेल होता है और एक शकेale ऐसा होता और यह अंगल 90 डिग्री का होता है यह अंगल 30 डिग्री का होता है यह अंगल 30 डिग्री का होता है और यह अंगल 90 डिग्री का होता है इंक्लाइन लाइने की सकते हैं समय। इससें çok सब्सक्राइए वे समय करने.. जो चाहिते हैं जो अपर तिक आ, यहां यह कुछ फट्पieteों डीतों इस तरीके से बनावुता है अर duż साफने कि जानता ही है शाफने कर रुभर साफने का उुलिचा जाता है अंचोब कि लग्छिए यहां तो उुलिच उलिचवा होता है उनको साफ करने के लिए सब्सक्राइब कर दोनों साइड में नहीं होती है एक साइड में पिन होती है जब के रंच59 तो नहीं होती है थिऌन में दोफख फिन दोओ सब्सक्रा आप Ergebnis सब्सक्राइब शच्rale में थोए सबसे रहा है अननल है अद्रान उसका घी मित थे सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना है तो 1.2 फिर 1.2 लोगे फिर 1.2 लोगे हो सब्सक्राइब आप से जोड़ने में गलत हो या इसा नहीं होता है डिवाइटर में अगर आपको किसी भी लाइन को 1.2, 1.3, 2.3 ऐसा करके अगर एक्वाल पार्ट्स में डिवाइट करना है तो उसके यह क्या पार्ट्स में एक बार इतना सा ले लेंगे 1.2 और उसके बाद डिवाइटर को लगाते जाएं इस जाड़ने यह पर रखा यह पॉइंट हो गया एक रहसे कुमा के दूसरा इसरा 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 इसे लगाते जाएं उसकी माप में कभी भी चेंज नहीं आ गया तो यह है हमार जो बहुत ही ज़्रूनी पार इंच्रूर मेंसरा चीज्टिवाद यह फिल्कुल इसका आधार ऐसा मैं चीच के पैंचिछ पेंचल के बनातों बनाना इंपसिवार है तो कि एसकी का जीदा इसे इनगे फिल्कूल इसका है जी तो कर दो दो लिएकश लिए धायं को कहाम में कि इसको अच्छा रांकर हो गयते हैं ठीक है यह उता है डाइमेंड्स नहीं है आइन से यूज़ करते हैं लेटा डाइटिंग भी आती है इसमें डाइमेंड्स नहीं आती है इसके अवाल जिएमेट्री कंस्ट्रक्शन के नाव से चीज़ हो रहे है इन चीज़ों का भी इसमें यूज़ होता है पैंसे प्लाइग्राम को बनाने में काम आती है किसी चीज़ की माप लिखनी है किसी पार्ट का नाम लिखना है तो वो जो लिखने की क्रिया है वो क्या कहलाती है हमारी अक्षरांकन कहलाती है या लेटा रेटिंग कहलाती है इसे बी आप पार्ट बना दें पार्ट पर माप होती है माप लिखी जाती है मस को कहते हैं तो जी आप में यह चीज़ मना दें तो इसकी कुछ माप लिखते हैं लेकिन ऐसे नहीं का कुछ भी और उठाके लिख दिया। इसके बहुत सारे निया में वह अपन जब मैं इस चप्टर को पढ़ा हम आगे हो उसमें हम डिसकस करें हैं डायमेंशनी क्या होती है कौन कौन से रूल है डायमेंशनी करते हैं कहां पर क्या आजाए कौन सा पार्ट होता है तब कैसे डायमेंशनी करते हैं वह डायमेंशनी व पढ़ेंगे, लाइन, ट्राइंटल पढ़ेंगे, और स्का ankle on पढ़ेंगे और सलता भी आंदा है, हम सब सेंगे हैं। यह अंद मेंidet सिरजन सिर्दों पढ़ेंगे, को सोलोतोר भी तो बहुत अच्छी से आनी चीए ने रटन प्रोपर आनी चाहिए जाना की तो मिर्ट काई यह चेह च्छिझत कोण सी और जाना राएंगी लाइन की जो कि अपने ऐसे प्रोक्त करना है कुछ भी कहना है वो सब लाइन से यह लाइन से लाइन के पढ़ेंगे जाती हैं हम वां वाइब यह सारे टोपिक क्लियर करते जाएंगे तो आज हमने इसके बड़ा है पड़ा उसको लिखने का तरीप है लिखने का सिस्टम होता है वह अख्षर आख्षा अब तो आपको तो बिमांकन भी समझें आगया होगा विमांग खुला मां अंकित करने का तरीका है वह बारा क्या करता है वे मांग करता है कि यह तो जो में तरीक एंस्टेक्षान जो में तो चोट चोटी चीह पढ़ेंगी जो मैं आपको बदाई जैसे पॉइंट है तो अगर आपको क्लास अच्छी लगी है लाइक करें करें और सब्सक्राइब करें चनल को को आगे दूसरी क्लास जन्दी आईगी और अगे हम इन टॉपिक के बारें पढ़ेंगी धीरे चार-पांच क्लास के बाद हम और ओर्तोग्राफिक प्रोजेक्शन रहेंगे और व लेकिन हम जब करेंगे तो देखना कितना असानी समारा हमसे और्टोग्राफिक पॉजेशन बना देखना